सोन पुर्णाम का एक बड़ा सा गाउं हुआ करता था जहां अधिकता खेती बाड़ी करने वादे किसान रहा करते थे वहीं गाउं के पास ही घने जंगलों के बीच पीपल के पेड़ में एक ब्रूत भूत दिन भर तो गायव रहता था लेकिन रात होते ही वाग गाउं वालों को फूर परिसान किया करता था रात होते ही भूत पूरे गाउं के चकर काटने लगता और कभी किसी के पस्वों को नुसकान पहुचाता तो कभी किसी किसान को इतना डराता कि वो रात भर सो नहीं बाता भूत के डर से साम होते ही गाउं में सनाता फैल जाता था रात को कोई भी घर से बाहर नहीं निकलता था एक मार उसे परेशान गाउं के लोगों ने एक पफूर बड़े साध्रों को गाउं में बुलाया और उनसे अपनी सांस्या का निदान करने के लिए गुजारिस की गाउं वाले साध्रों को उस पेड़ के पास ले जाते हैं जहां भूत का वास होता है साध्रों अपने चप अव तब से भूत को काबू करने की बहुत कोशिस करता है लेकिन वा उसके हाथ नहीं आता अंत में साध्रों भूत पर काबू पाने की युक्ति निकाल लेता है और सब गाउं वालों से करता है कि ये भूत केवल रात के अनहेरे में निकलता है जिसका अर्थ है कि किसे दिन की रोसनी से डब लगता है और रात के सहारे ही भूत से छुटकारा पाया जा सकता है साधु की बात सुनकर सभी गाउं वाले मिलकर एक योजना बनाते हैं रात को जब भूत पेर से निकल कर गाउं में परवेश करता है तो किसान हाथों में मसाल लिए चारो गोर कुजाला कर देते हैं रोसनी को देखकर भूत डर जाता है और वापस पेर की और भाग जाता है वही गाउं वाले भी उसके पिछे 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 पेर के पास पहुँच जाते हैं रोसनी में सादु भूद को पेड़ से पांच देता है और फिर गाउवाले भूद को उस पेड़ के साथ ही जला देते हैं इस तरह से गाउवालों को भूद की समस्या से निजात मिल जाता है त्यारे बच्चों कहानी से सीख मिलती है कि समस्या चाहिए जैसी हो अगर बुद्धी का प्रयोग किया जाए तो उससे छुटकारा पाया जा सकता है इसी के साथ प्यारे बच्चों जै ही जै भारत